असलामएं धी, आज हम बनाने जा रहे हैं वाइट सॉस पास्टा, तो चली देखते हैं हम इसे किस तरीके से बनाते हैं वाइट सॉस पास्टा बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस को ओन कर लेंगे, इसे पेन रख देंगे, पेन में बटर दाल देंगे एक टेबल स्पून तो आप देख सकते हैं जो बटर है वो अच्छे से मेल्ट हो चुका है तो आप हम इसमें हाफ कप मैदा दाल देंगे इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे तो आप देख सकते हैं जो मैदा है वो अच्छे से बटर में अच्छे से मिक्स हो गया है तो अब हम इसमें एक कप मिल्क दाल देंगे इसे दाल के हम इसे अच्छे से चलाना और इसे तब तक ही चलाना जब तक कि जो मैदा है वो जो मिल्क में वो अच्छे से अच्छे से मिक्स ना हो जाए यह process आपको एकदम fast करना है इसे continuously आप चलाते रहिए अब हम इसमें cheese दाल देंगे इसमें oregano दाल देंगे chili flakes भी दालना है मैंने chili flakes दाल दिया था लेकिन video on नहीं हुई थी sorry अब taste according नमक दाल देंगे इसे दाल के हम इसे अच्छे से चला लेंगे यह boiled हुआ pasta है पास्ते को हमने पहले से ही boil कर लिया था आप देख सकते हैं तो अब हम sauce में यह pasta दाल देंगे इसे दाल के हम इसे अच्छे से चला लेंगे अब देख सकते हैं उबाल आना शुरू हो गया है इसे अच्छे से mix करेंगे आप देख सकते हैं जो हमारा पास्ता है white sauce pasta वो बन के ready है यह कितना tempting लग रहा है देखने में ही तो खाने में कितना अच्छा होगा तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज चैनल को सिस्क्राइब करेगा वीडियो को लाइक करेगा शेर करेगा और कमेंट करेगा थैंक्स पो वाचिंग दिस रेसिपी थैंक्यू